हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ लहसुन के अचार की रेसिपी। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने टोटल 400 ग्राम लहसुन को, लहसुन के कलिया को अच्छे से क्लीन कर लिया है। उसके ऊपर के छिलके जितने सारे थे सब उतार लिया है। अब इसको हम एक स्ट्रेनर में ऐड करते हुए इसको हम स्टीम कर लेंगे। पूरा अच्छे से इसको पकाना नहीं है, लाइटली इसको जस्ट स्टीम करना है ताकि हमारा लहसुन के कच्चापन चले जाए। आधे से ज़्यादा इसको स्टीम कर लेना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने नीचे के पतीले में थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए पानी को उबाल आने के बाद इसके ऊपर हमने स्ट्रेनर की मदद से, स्टील के स्ट्रेनर है जिसमें हम भाप में पका लेंगे हमारे लहसुन को। तो देख सकते हो फ्रेंड, हमारा लहसुन जो है बिल्कुल पक चुका है, मतलब स्टीम हो चुका है। अब इसको हम साइड में रख देंगे। दूसरे एक पैन में हमने यहाँ पे ऐड किया है सरसों का तेल। सरसों का तेल को हम गर्म करने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और हमारा लहसुन में हम ऐड करेंगे कुछ मसाला। तो चलो फ्रेंड, मसाला ऐड करते हैं। यहाँ पे हमने ले लिया है हल्दी पाउडर और लाल मिर्च के पाउडर। अब हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम ऐड करेंगे अमचूर के पाउडर। अब इसको हम अच्छे से एक साथ मिला देंगे। हमारा तेल भी बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम तड़का देंगे। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं काला सरसों और स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च के पाउडर और हल्दी पाउडर। तो अब इसको हम अच्छे से चटका देंगे। अच्छे से चटकने के बाद हमारा जो सरसों है वो अच्छे से चटकना चाहिए, तब उसका जो फ्लेवर है वो इस तेल में आ जाएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इस तेल को हम ऐड करेंगे, तेल को हम ऐड करेंगे इस लहसुन के ऊपर। देख सकते हो इस सारे मसालों को अब हम एक साथ मिक्स कर रहे हैं। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद ये जो तेल है, अब इस तेल को हम ऐड कर देंगे पूरे। तो इसी तरीके से तेल ऐड करते हुए इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो मिलाने के बाद अब नमक थोड़ा देख लेना फ्रेंड, स्वाद अनुसार देना है। अचार में जैसा नमक लगता है वैसे ही आपको देना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे हमने कुछ नींबू की जूस निकाल के रखा है।
ताकि हमारा जो अचार है उसमें थोड़ा सा खटासपन आ जाए। इसलिए मैंने चार से पाँच नींबू के रस यहाँ पे ऐड किया है। तब इसको हम अच्छे से एक साथ मिला लेंगे। ठंडे होने के बाद इसको हम एक कंटेनर में रख देंगे। लीजिए फ्रेंड, आपका लहसुन का अचार बिल्कुल रेडी है। है ना ये बहुत ही आसान तरीका। अगर आपको हमारा इस वीडियो से कोई भी हेल्प हुआ हो तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.